जै श्री राम, जै हर्मान बाबा की जै और मैं आज आपका फिर से स्वागत करता हूँ संपूर सिस्टी के आन चैनल में और आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि भगवान विश्नु का नाम विजय कैसे पड़ा तो यह वीडियो आज इसी बात पर समर्पित है तो चलिए श्रू करते हैं पर श्रू करने से पहले नमन करते हैं भगवान श्री राम का और भगवान हर्मान जी का तो जै श्री राम, जै हर्मान बाबा की जै देखिए ऐसा है हर नाम का एक अर्थ होता है तो भगवान विश्णु को विजय क्यों कहते हैं ये आज आपको बताने जा रहे हैं देखें विजय का अर्थ यहां पर है जो कभी ना हारा हो या हमेशा जीतता हो तो भगवान विश्णु को विजय इसलिए कहा गया है कि भगवान विश्णु आज तक कभी किसी से हारे नहीं है हमेशा वो जीतते ही रहे है इसलिए उनका नाम विजय रखा गया है अब देखें भगवान विश्णु के इस नाम का एक मंत्र भी है वहां मंत्र है ओम विज्याये नमा पढ़ना कैसे है ओम विज्याये नमा ओम विज्याये नमा इस प्रकार से इस मंत्र को आप 15-20 नट आंग बंद करके पढ़ सकते हैं और मंत्र पढ़ने से पहले भगवान गनेश का नाम जरूर ले पास साथ या ग्यारा बाद और पीले आसन पर जरूर पेटें पीला वस्तर जरूर धारण करें और घी का दिया जरूर जलाएं और हो सके दूब बत्ती जरूर जलाएं और हो सके तो घी का दिया जरूर जलाएं तो इस प्रकार से आप भगवान विश्णू के इस नाम की पूझा कर सकते हैं तो देखिए आज हमने आपको बताया कि भगवान विश्णू का नाम विजय कैसे पड़ा तो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करिएगा और एक विंती है शेयर करिए लोगों को बताये लोगों तक पहुचाईए तो अब हमें आग्या दे जै श्री राम जै हर्मान बाबा और बनवान विश्णू